नमस्कार, मैं सुनीता KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए प्रथम प्रतिश्रुति का दसवां अध्याय। मैंने इससे पहले गलती से ग्यारहवां बोल दिया था, जो वो नौवां होगा। प्रथम प्रतिश्रुति के बाकी सब अध्याय आपको हमारी प्लेलिस्ट से मिल जाएंगे तथा जिसका लिंक मैं आपको एंड स्क्रीन में दे दूंगी। इसके अलावा अन्य उपन्यास और कहानियों का लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं प्रथम प्रतिश्रुति का दसवां अध्याय। कसूर कसूर उसका था लक्ष्मी घर में दिया बाती नहीं देने का, लेकिन सजा की आशंका से सारा शरीर कंटकित हो उठने के साथ साथ शंकरी के मन के पट में जो तस्वीर उभर आई वह लक्ष्मी का घट या गृह देवता का पट न था। अपने जिस कसूर की सजा आशंका ने शंकरी के तन मन को शिथिल कर दिया, उस अपराध के इस घर का, यहाँ तक कि इस गांव का भी कोई ताल्लुक नहीं। अपराध की जगह थी शंकरी के नहर का आम का बगीचा। समय बदन झिमझिम करने वाली दोपहर का, फागुन आए कि झिरझिर और रह रहकर झोंकों में उठने वाली बयार और गुठली हुए आमों वाले पेड़ उस हवा में जैसे पागलपने का खेल खेलने में मशगूल। थोड़े बहुत पेड़ उनके पीछे पड़ गए थे, उनमें का मंजर नहीं झरा था, टिकोले नहीं लगे थे, पत्तों की फांकों में मंजर का समारोह। सूनी दोपहर में वही शंकरी और नगेन। नगेन के हाथ में शंकरी का हाथ, हल्के फुल्के नहीं। नगेन ने वज्र कठोर दृढ़ता से पकड़ रखा था, भाग न जाए शंकरी। जब तक नगेन अपनी बात कह नहीं लेगा, शंकरी को छुटकारा नहीं। दिनों में बहुत ही छोटी बड़ी बातें इंगित इशारों के दूत द्वारा शंकरी को नगेन ने अपनी बात बताई बताई है करण दृष्टि द्वारा, चोर हंसी की सौगात से। आज आज शायद वह उसका किनारा ही किए लेना चाहता है, किंतु क्या नगेन उसे यहाँ जबरदस्ती खींच लाया था? मुंह में कपड़ा ठूसकर, गोदी में उठाकर? नहीं, उस बेसहारा लड़की की इतनी हिम्मत कहाँ। मौसी के यहाँ दानों पर तो पला है। शंकरी की चाची ही नगेन की मौसी है। माँ मरे अब बहन बेटे को मौसी ने अपने बाल बच्चों के साथ ही पाला है, जिस गृहस्थी में शंकरी भी बड़ी हुई है। बीच में एक ही बात हुई, केवल उसका ब्याह, लेकिन वह भी क्या रोज, अष्टमंगला के ही दिन तो उसका अंत हो गया। एक ही घर में रहे दोनों भाई बहन की तरह, लेकिन अजीब है उनके मन भाई बहन जैसे क्यों नहीं तैयार हुए। छुटपन में शंकरी के अपने चचेरे भाई सबों ने क्या उसका झोटा पकड़ा किया? पान से चूना गिरा तो बिगड़ा।
क्यों? नगेन ने उस दुख कष्ट में स्नेह का प्रलेप लगाया, जुल्म करने वालों की लिहाड़ी ली। दुनिया में क्या से क्या होता है, वह शंकरी की जान से बाहर है। उसके बोध की दुनिया बड़ी सीमित है। नहीं तो अट्ठारह साल की एक विधवा के लिए भरी दोपहरी में आम के बागीचे में किसी नौजवान से बात करना कैसा ग्रहित काम है, यह बोध एक अट्ठारह साल की लड़की को होना उचित था। लेकिन सच ही क्या यह बोध नहीं था शंकरी को? चाची के चौबीसों घंटे दांत पीसते रहने से यह बोध नहीं आया। बागीचे में क्या वह निडर और निश्चिंत होकर आई थी? नहीं। अबोध होते हुए भी इतनी अबोध नहीं है शंकरी। कलेजे में डर का घोंसला लिए लिए ही आई थी। सवेरे जब से नगीन ने यह दरखास्त दी थी कि तभी से उसकी छाती के अंदर ढेकी कूटी जाने लगी थी। कामकाज में भूल चूक होती रही तो भी आई। तो भी गनीमत कहिए आज कंधे पर रसोई का बाहर नहीं था। कल ससुराल चली जाएगी। जन्म भर के लिए शायद इसी ममता से चाची ने आज उसे रसोई की ज़िम्मेदारी से बरी कर दिया। और जब शंकरी ने बड़े ही विनीत भाव से निरी गिड़गिड़ाहट के साथ पूछा, जरा बकुल फूल के यहाँ हुआ हूँ चाची? तो वह ना ना कह सकी। बगीचे में आते ही इस बहाने की सुनकर हंस उठा था नगीन। उसने कहा, बड़ों से झूठ बोलकर आई है? यह सोचकर इतनी गमगीन क्यों हो रही है तू? मान ले, मैं मैं भी तो तेरा एक बकुल फूल ही हूँ। लेकिन अब नगीन के होठों पर हँसी नहीं है, अब उसका भाव ही दूसरा है, कैसा रूखा और उद्भ्रांत जैसा। अब वज्र मूठ से शंकरी का हाथ थामे किसी और ही दुनिया में खींच ले जाना चाहता था। भागकर बहुत दूर के किसी गाँव में चले चले ना, वहाँ हमें कौन पहचानेगा? कहेंगे हम दोनों पति पत्नी हैं। आग से हमारे घर द्वार खेत खलियान सब जल गए, इसी से अपना मुल्क छोड़कर चले आए। ऐसे पाप की बात कहने से जीभ जो गल, गल गिरेगी नगेंदा, नरक में भी हमें जगह नहीं मिलेगी, शंकरी ने कहा। पर इस बात में कहीं कोई ज़ोर ही नहीं झलका। पाप की आशंका से पहले ही क्या शंकरी की जीभ शिथिल हो आई? पाप किस बात का? तेरी वह शादी भी कोई शादी है? तूने पति का घर भी बसाया है? हम दोनों जन्म जन्मांतर से पति पत्नी है, समझी? इसीलिए वह कहाँ का कहाँ आ गया और पति टिक नहीं सका। नहीं तो अब तक तू कहाँ होती, मैं कहाँ होता। दुहाई है, तू अपने मन को मज़बूत कर शंकरी। यह बात सुनने में भी अनंत नरक होगा नगिंदा, वही यदि हो। नगिन ने उग्र मूर्ति होकर कहा, यदि नरक हो ही में जाना पड़े तो मुझे अकेले ही तो को जाना पड़ेगा, तुझे भी जाना होगा, तेरे लिए मुझे वह कष्ट भी कबूल। दुनिया के और सारे लोग जाएँ स्वर्ग में, मैं और तू नरक में ही रहेंगे, फिर भी तू यह यह जन्म अच्छा कटेगा? यही क्या वाजिब बात हुई? नहीं नगेंद्रा, तुम्हारे पैरों पड़ती मुझे छोड़ दो, इस हालत में हमें कोई देख ले तो घर में मेरे लिए जगह नहीं रहेगी। अच्छा ही तो है। उसके हाथ को छोड़ देने के बदले नगीन ने और कस लिया, शायद उसे कुछ करीब भी खींच लिया था। कहा, घर से निकाल देने से हम लोगों के लिए अच्छा ही होगा, कलंक कथा फैलेगी तो ससुराल वाले भी तुझे नहीं स्वीकारेंगे। वैसे मैं हम दोनों का निकल जाना सहज होगा, शाप का वरदान हो जाएगा।
नहीं नहीं नगेंदा, हाथ छोड़ दो, तुम्हारे मन में इतना कुछ है, जानती तो हरगिज नहीं आती। तुमने तो कहा था एक बात है। नगेन ने जो कभी नहीं किया वही कर बैठा। इतना बन मत, जानती तो हरगिज नहीं आती। मैं तेरे साथ, मेरी ऐसी भागवत कथा क्या हो सकती है बता तो। मैं कहता हूँ तू मेरे साथ भाग चल। जान में नहीं, अनजाने जबान से निकल पड़ा। कहाँ? नगेन ने उत्साह से कहा, जहाँ भी हो, बहुत दूर, बहुत दूर किसी गांव में। वहाँ सिर्फ तू और मैं बड़े सुख से रहेंगे। मिट्टी का छोटा सा ही घर, साग सब्जी का छोटा सा खेत, एक इतना सा पोखरा, इससे ज़्यादा हमें क्या चाहिए बता? इतने का बंदोबस्त मैं कर लूँगा। पेट में थोड़ी सी विद्या तो है, कुछ ना बन पड़े तो एक पाठशाला ही खोल लूँगा। इसमें किसी का कोई नुकसान नहीं शंकरी। छाती के अंदर जो ढेकी कुटी जा रही थी वह बंद होकर जाने किस कांपते हुए मुख से शंकरी का कलेजा डोल नहीं उठा। दोनों आंखें पानी से भर नहीं आई। नए फागुन के उस रह रहकर झिरझिर बहती और रह रहकर झोंकों में आती हवा से उसका शरीर कैसा सो अवश नहीं हो गया है। जी में आया नहीं कि सच ही तो है, इनमें से किसी का क्या नुकसान है। ससुराल को उसने आंखों से देखा तक नहीं, एक दिन की भी बसी नहीं, उन्हें जानती नहीं, पहचानती नहीं, उसे नहीं पाने से किसको क्या दुख सुख होगा, किसे क्या हानि लाभ होगा। चाचा वगैरह अगर यह खबर कर दे कि शंकरी नाम की जो एक लड़की थी, जो कविराज घर की भागे भगिन पुतहू थी, एकाएक हैजे से मर गई, तो कविराज जी के यहाँ के लोग कितना रोएंगे। और चाचा चाची मर गई मर गई, यह खबर उड़ा उड़ाकर समाज से पार नहीं पाएंगे ना। ज़्यादा देर तक यह चिंता मन में ना रही। हवा अचानक बंद हो गई, बड़ी घुटन सी हो आई। शंकरी की चेतना लौटी, बोल उठी, हिंदू घर की विधवा को निकल जाने की सलाह देने में शर्म नहीं आती तुम्हें? तुम मेरे भाई हो ना? नहीं, हरगिज नहीं, नगेन गरज उठा। भाई जैसा कभी नहीं, इस बात को तू भली प्रकार से जानती है और मैं भी जानता हूँ। मैं सदा तुझे स्त्री सा देखता आया हूँ। जान सुनकर नाहा की वाक चातुरी क्यों कर रही है रे? मुझे वचन दे कि आधी रात को पिछले दरवाजे से निकलकर तू यहाँ आकर खड़ी रहेगी। मैं पहले से ही यहीं रहूँगा, उसके बाद भागकर यहाँ से निकल जाएंगे, फिर कौन पकड़ेगा? मौसी मौसा खोज थोड़े ही पाएंगे। मुक्का खाकर मुक्का चोरी करके बैठे रहना जाना पड़ेगा। ओ नगेंदा, मेरे कलेजे के अंदर कैसा तो कर रहा है, छोड़ दो मुझे, मुझसे ना बनेगा। बनना ही होगा, नगेन ने अकुलाई स्वर में कहा। जब तक तू हाँ नहीं करेगी तो मैं तेरा हाथ नहीं छोड़ने का। शोर मचाकर मैं भीड़ जमा करूंगी, कमजोर गले से शंकरी ने कहा। कहूंगी मुझे अकेले बगीचे में पाकर कर शोर, बुला लोगों को। नगेन बेपरवाह बोला, बल्कि तू मुझे मार डालो नगेंदा, मैं और क्या करूं तुझे? सबने मिलकर मारी तो डाला है। झाड़ू लात खाकर बाप के ही घर दो मुट्ठी अन्न नहीं जुट रहा था, तिस पर अब ससुराल।
मरे को मुंगरी की मार, मैं ही बल्कि तुझे बचाना चाहता हूँ, आदर से, जतन से, माथे की मणि बनाकर रखना चाहता हूँ। मुझे तुम्हारा आदर जतन नहीं चाहिए। इस बार शंकरी का गला कुछ सख्त सुना। झाड़ू लात ही मेरे लिए ठीक है। झाड़ू लात ही ठीक है। जी जान देकर नगन एक भयंकर काम कर बैठा। आवेग से प्रेमालिंगन नहीं, शंकरी को उसने जकड़ लिया। जकड़ कर बोला, ठीक है, वही जिसमें ठीक से खातिर है, इसी का खास बंदोबस्त किए देता हूँ। तुझे दाग देता हूँ और इसके बाद तेरी ससुराल ससुराल में जाकर अफवाह उड़ा दूंगा कि वह मेरे साथ बुरा।
नगेन के हाथों शंकरी ने कैसे जो अपने को छुड़ाया, कैसे जो घाट से बिल्कुल नहा कर लौटी और कहा,
बकुल फूल के यहाँ जाना ना हो सका चाची, जाते जाते एक झूठी हाड़ी से छू गई, इसलिए नहाकर घर लौटना पड़ा। और कुबेर को नहाने से, यानी कि कुबेला मतलब इतनी बेला में नहाने से सिर दुख रहा है, यह बताकर कैसे जो लेटे लेटे दिन बिताया, ठीक से याद भी नहीं आता उसे। सिर्फ इतना ही याद है कि उसकी ज़बरदस्ती रुलाई से चाचा तक ने ममता सने स्वर में दिलासा दिया था। रोती क्यों है, लड़कियों को तो ससुराल ही जाना पड़ता है, ससुराल ही तुम्हारी सदा की जगह है। और फिर कविराज जी बड़े भले आदमी हैं, घर में खाने पहनने का कोई कष्ट नहीं है, अच्छी रहोगी, सुख से रहोगी। शंकरी तो भी और अकुलाकल रोई थी। लाचार चाची को भी कहना पड़ा, फिर आना, पर्व त्योहार में आना, हम क्या तुझे पराई किए दे रहे हैं। साल बीत गया, चाची ने अपना वचन नहीं रखा, ले जाना तो दूर, कभी खोज भी नहीं ली। तब से उस गांव की रत्ती भर भी खबर शंकरी को नहीं मिली। सदा आशंकित ही रही कि कोई कह रहा है नगेन नाम का एक छोरा शंकरी के नाम से क्या तो सब कह रहा है। रास्ता चलते पेड़ों के पत्ते हिलने से सिहर उठती है शंकरी, बांसों की सर सर आवाज़ से ठिठक जाती है। लेकिन वह डर क्या डर ही है, सिर्फ डर, उसके साथ एक भयंकर आशा भी क्या जुड़ी हुई नहीं है? सदा क्या वह ये जी में नहीं आता कि किसी बसवारी में या पोखरे के पास वह सत्यानाशी आदमी मिले तो वह घर ही ना लौटे। कल उसने सुना इस यज्ञ में चाचा के यहाँ से लोग न्योते में आएंगे, कल से ही वह मरी हुई सी है। चाचा या चचेरे भाई लोग आकर जाने क्या कहें, नगेन क्या सब कहता फिरा है। नगेन क्या अभी वही है, जिंदा है? हो सकता है पता नहीं जाने के बाद सबने उसे मार ना डाला हो। उस दिन शंकरी बगीचे में क्यों गई थी? वह जो आदमी उसे गलत रास्ते ले जाना चाह रहा था, आज भी वह हजारों डोरे डालकर क्यों उसके मन को खींच रहा है? मरने गई तो भी नहीं मर सकी शंकरी। दुनिया में शंकरी नाम की एक स्त्री यदि ना रहे तो क्या आता जाता है दुनिया का। कलंकित मन लेकर वह ठाकुर घर का काम करती है, तुलसी चौरे पर दिया जलाती है। इस महापाप का फल सोचने में बाधा हुई। काशीश्वरी आकर खड़ी हुई और जोर से पुकारा, नत बहू, भय भय। सत्य के लिए इतने बड़े भय का परिचय शायद यही पहला है।
कटवा की बहू की बड़ी लानत मलालत होगी, इसकी आशंका तो उसने की थी, लेकिन यह क्या फटकारने की यह कैसी भाषा। जीवन में सत्य ने बहुत तरह की बातें सुनी हैं, बहुत बहुत बातें सीखी हैं, लेकिन ये सब शब्द तो नहीं सुने। असती के माने क्या है, उपपति किसे कहते हैं, कुलबोरन से क्या मतलब निकलता है। सो वह दूर से ही हा किए शंकरी और काशीश्वरी की तरफ ताकती रही। और कोई कुछ नहीं कह रही थी, सभी चुप थी, लेकिन यहाँ तक कि मोक्षदा तक स्तंभित हो गई थी। अकेली काशीश्वरी ही जारी रखे हुए थी, दबे लेकिन तीखे गले से। शंकरी को चबा जाने से भी शायद उसका गुस्सा नहीं जाएगा, ऐसी वैसी अदा। मोक्षदा और तरह की है, काशीश्वरी और तरह की। मोक्षदा का स्वास्थ्य खूब है, बेहद ताकत, बेहिसाब वाक पटुता, लेकिन काशीश्वरी वैसी नहीं है। शोक ताप से वह कुछ बेबसी हो गई है और वह सदा की मुंह दब्बू है। वैसी कोई चरम अवस्था होने से ही उसकी जबान खुलती है, दबी लेकिन तेज। फिर भी आज की जैसी बातें काशीश्वरी के मुंह से कब निकली और घृणा से जर्जर ऐसा चेहरा ही कब देखा गया है उसका। कौन गया था कटवा, कौन क्या सुनाया वहां से? बार बार शंकरी के बाप के यहाँ का ही जिक्र क्यों उठ रहा है? वहां से शायद इस न्योते पर कोई नहीं आ रहे हैं, शंकरी से कोई संपर्क ही नहीं रखना चाहते। वे शंकरी के चूंकि माँ बाप नहीं हैं, चाचा चाची हैं, इसलिए ऐसी लड़की के टुकड़े टुकड़े करके गंगा में बहा नहीं दिया। और भी कितनी कितनी बातें, कैसा कैसा लहजा। शंकरी को गले में रस्सी लगाकर मरने की सलाह दी जा रही थी, दी जा रही थी पोखरे में डूब मरने की राय। पापिन शंकरी के पाप पर से ही साल लौटते न लौटते काशीश्वरी का एकमात्र नाती मर गया। आज के राय विचार में यह बात भी साबित हुई जा रही थी। देर तक सुनते सुनते अंत तक इतना समझ पाई, सत्य की यक का न्योता देने के लिए नाइन और राखो कटवा गए थे। वही शंकरी की चाची ने नाइन से शंकरी की जो मुंह में आई वही शिकायत की। सो इस बात में शुबा नहीं कि शंकरी वहां कोई बहुत ग्रहित काम करके आई है। लक्ष्मी घर में दिया जलाने में देर होने है, सांझ देर तक घाट पर रहने से वह ज़्यादा ग्रहित है, यह साफ समझ में आता है। लेकिन शंकरी के अपराध से उसकी चाची के बहन बेटे का क्या संबंध है? शंकरी के लिए वह क्यों घर छोड़कर चला गया? यही सत्य को सब गोलमाल लग रहा है, पहले ही जैसे। इसलिए दुनिया भर का अर्थ देने वाले जीवन में ना जाने ये शब्द सत्य के लिए कलेजे को कैसा हिम हिम कर दे रहे थे। भय हो रहा था। सत्य ने जीवन में जो अनुभूति जानी ही नहीं, आज उसी अनुभूति ने उसके सारे साहस को मानो गूंगा कर दिया।
गृहणियां किसी को डांट डपट रही हो और सत्य उसमें फौरन नहीं डाल रही हो, सत्य की जान में यह घटना पहली है। अपराधी की तरफदारी करना सत्य का स्वभाव है और फिर अपराधी जिस भी श्रेणी का हो। एक बार का जिक्र है, बर्तन मांजने वाली बागदी बहू सांझ के बर्तन धोने गई थी और घाट से लौटते वक्त ढेर में से कटोरा खो आई। बहुत संभव था कि कटोरा पानी में डूब गया था, लेकिन बागदी बहू के चोरनी ठहराती हुई शिव जाया और दीना तारणी ने भला बुरा कहने में कोई कोर कसर नहीं रखी। और मोक्षदा ने तो हुक्म ही दिया, खैर तूने लिया नहीं तो रात भर पोखरे को टटोल कर कटोरे को खोज निकाल। वह बेचारी जितना ही जोर जोर से रहे, गृहणियां उसे उतना ही कसकर दबाएं। उन्होंने यह कहना भी न छोड़ा कि चोरी करने के लिए यह बेर करके बर्तन मांजने जाती है। उस बार उस बेचारी को सत्य ने ही तो बचाया था। उसने कहा, चल बागदी बहू, तेरे साथ मैं भी खोजूं, मैं तैरना खूब जानती हूँ, तैरती हुई इस पार से उस पार कटोरे को खोजूंगी। तू खोजेगी मतलब? सब पर डपट उठी और सबकी चौंकाती हुई सत्य ने उदास होकर कहा था, खोजना तो पड़ेगा ही, तुम सबके पाप का प्रायश्चित मुझी को करना पड़ेगा, जबकि भगवान ने मुझे तुम्हारे घर की लड़की ही तो बनाकर भेजा है। इसलिए जिनके घर में पांच संदूक बर्तन हैं, वे अगर दाल खाने वाली मामूली कटोरे के लिए एक आदमी की जान लेने को तैयार है तो किसी को तो उसका प्रतिकार करना ही पड़ेगा। सभी हक्की बक्की रह गई और शायद एक मामूली कटोरे के लिए अपनी तुच्छता की झलक वही पहली बार उनकी समझ में आई। फिर भी क्या बात है, पांच संदूक बर्तन जब है तो बर्तनों को लूटा है, तेरे बाप को तो बहुत पैसा है। इतना कहकर कैसी ढीली पड़ी सी मैदान से पीठ दिखाकर सब खिसक पड़ी। उस दिन गले में आंचल डालकर बागदी बहू ने सत्य को प्रणाम किया था। इस तरह सत्य ने बहुत बार बहुतों को विपद से बचाया था, परंतु आज उसके शब्द मुंह से एक शब्द नहीं फूट पड़ा था। एक अंधेरे जंगल के में बदन छमछम कराने वाले रहस्य ने सत्य को मूक कर दिया। लानत मलामत का यह अध्याय कब खत्म हुआ, गृहणियां कब अपने अपने काम में चली गई, कटवा वाली बहू उसके बाद कहाँ चली गई, इन बातों पर कोई खबर ही नहीं रख पाई। वह जाने कब धीरे धीरे जाकर शारदा के कमरे में फर्श पर चांदनी रंग की आठ हाथ वाली साड़ी का आंचल बिछाकर सो गई, जहां शारदा भी गोद के बच्चे को गोदी के पास लिए उसी ढंग से सोई, सोई थी। शारदा ने कहा, अरे सो पड़ी सत्य ननद जी? हाँ सोई। सत्य जवाब से कतरा गई। शारदा और एक निश्वास छोड़कर कहा, कटवा की बहू इतनी गालियां क्यों सुन रही थी ननद जी? सत्य ने कहा, मैं नहीं जानती। सत्य के लिए ऐसा मुख्तसर भाषण प्राय असंभव है, लेकिन शारदा का जी में भी सुख नहीं था जरा सा, इसलिए उसने भी बात नहीं बढ़ाई। किसी वक्त बच्चे के साथ सो गई।
खड़ा होकर देखो भी।
मैं आपके पास लेट के।
लेकिन सत्य की आंखों में नींद नहीं आना चाह रही थी। भय कि वह अनुभूति से छोड़ना ही नहीं चाह रही थी। रह रहकर कलेजा हुक सा उठ रहा था। वे अनजाने शब्द भाड़ में जाए चाहे, लेकिन नए डर ने जो दिल में बसेरा बांध लिया। सचमुच ही अगर कटवा की बहू फांसी लगाने का तरीका क्या है, उसका अंजाम क्या होता है, रोंगटे खड़े हो रहे थे इस आशंका से। कहीं कल यक की मछली पकड़ने मछुआरे पोखरे में जल डालकर मछली के साथ और एक चीज निकालें तो। सत्य की छाती में ढेकी फूटने जैसी आवाज होने लगी। कितनों को पहरा देवे। शारदा के लिए तो बाप का हुक्म है, मुसीबत है अब उसके लिए। अब कटवा की बहू भी मन पर सवार हो गई, किसे छोड़ दे और किसे देखे। गाली गलौज के समय कटवा की बहू का चेहरा कैसा दिख रहा था सत्य ने नहीं देखा। देखा था दालान के एक कोने में एक दिया टिमटिम जल रहा था, उससे कितनी रोशनी आती बरामदे में। और इधर इधर अनहरिया पाक शक्कर होने से फिर से आंगन में बगीचे में चलने में आराम है। अंधेरे में तो सांझ हुई क्या। मनुष्य से बात बिना आंख मुख देखे ना शंकरी का चेहरा सत्य देख पाई। इसी से समझ पा रही थी कि उन अजीबोगरीब लफ्जों के माने शंकरी समझ भी ना सकी या नहीं। तो क्या शारदा एक बार चुप चुप करके पूछे शारदा से? जितना भी हो शारदा सत्य से उम्र में दुगनी बड़ी है, एक बच्चे की माँ है। कितना पहले ब्याह हुआ है उसका, हो सकता है उसे उन आड़े टेढ़े शब्दों का मतलब मालूम हो। लेकिन पूछ पूछ करते हुए भी अंत तक नहीं पूछ सकी सत्य। मुंह पर जैसे किसी ने ताला ही जड़ दिया।